Bihar board class tenth June मासिक परीक्षा का देख सकते हैं, साइंस का ओरिजिनल question paper आ गया है मेरे पास दोस्तों, ठीक ना। हिंदी और संस्कृत का हम नहीं दे पाए थे क्योंकि ओरिजिनल नहीं आया था, इसलिए यह ओरिजिनल है, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेता हूँ ओरिजिनल है। यहाँ देख सकते हैं जे एम, आप लोग मिलाइए ओरिजिनल question paper में हिंदी और संस्कृत का जो एग्जाम देखा आएंगे, जे एम यानी कि जून मंथ का ओरिजिनल question paper है। चलिए हम आपको ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों बताएंगे, प्लस में पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करना है यह भी बताएंगे। तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि आपके एग्जाम में यही आएगा, बिल्कुल यही साइंस के पेपर जो होने वाला है, ठीक ना। और दोस्तों आप लोग चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए, बाकी मैथ का भी अपलोड करेंगे और इंग्लिश का भी अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, रिक्वेस्ट करता हूँ। एक से तीस तक ऑब्जेक्टिव देगा, जिसमें पच्चीस ऑब्जेक्टिव का आपको आंसर देना है। चलिए पहला प्रश्न कर रहा है उत्तल लेंस। उत्तल लेंस क्या है? उत्तल लेंस जो है आ, किनारों की अपेक्षा बीच में मोटा होता है, सी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा कह रहा है लेंस में कितने मुख्य फोकस होते हैं, तो वह दो हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दो नंबर हो गया। तीन नंबर प्रश्न कर रहा है पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम मालूम पड़ने का कारण है, क्या कारण है? तो वह जो है आपका इसका जो कारण है हो जाएगा प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश के अपवर्तन के कारण जो है बाल पानी से भरी बाल्टी गहराई कम मालूम पड़ते हैं, ठीक ना। चलिए चार नंबर प्रश्न कर रहा है कि जब प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तब आपतन अपवर्तन होता है। अपवर्तन होता है तो प्रकाश की प्रकाश की किरण जो है जल में परिवर्तित होने के कारण, ठीक ना, प्रकाश की चाल में परिवर्तित होने के कारण, इसमें क्या बी में ऑप्शन क्या है, प्रकाश की चाल में परिवर्तन होने के कारण। पाँच नंबर का रहा किसी माध्यम के अपवर्तनांक का मान होता है, तो पाँच का बिल्कुल राइट आंसर ये हो जाएगा साइन आई बटे साइन are. चलिए छः नंबर प्रश्न का रहा किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी 25 सीएम है तो उसकी क्षमता क्या होगी, तो इसका राइट आंसर छः का आपका डी हो जाएगा चार डाइऑप्टर, ठीक ना। चलिए अगला प्रश्न यहाँ देख सकते हैं, जून मंथ का ओरिजिनल question paper है, बिल्कुल ओरिजिनल है, पूरा रट के जाइए। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगा। सात नंबर प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग आ, सरल सूक्ष्मदर्शी में होता है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, सात का सात का बिल्कुल राइट आंसर बी हो जाएगा उत्तल लेंस। आठ नंबर का रहा है प्रकाश की एक किरण जब सरल माध्यम से सघन नर जो विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तब वह तब वह जो है अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, बी राइट आंसर हो जाएगा, अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। नौ नंबर प्रश्न का रहा प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है, तो नौ का बिल्कुल राइट आंसर बी हो जाएगा, तीन नियम है।
ठीक ना। प्रकाश के अपवर्तन के तीन नियम है, सॉरी नौ का भी राइट आंसर होगा, दो नियम है। प्रकाश के अपवर्तन का भी दो नियम होता है, परावर्तन का भी दो नियम होता है, बी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दस नंबर का रहा है कि जब प्रकाश की किरण हवा से कांच के प्रिज्म की अपवर्तन आपतित किरण से होकर प्रवेश करती है तो दूसरे अपवर्तन होकर बाहर निकलती है, तब वह मुड़ जाती है। तो वह जो मुड़ जाती है प्रिज्म के आधार की ओर मुड़ जाती है, ये राइट आंसर हो जाएगा दस का। ग्यारह का रहा शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार का, किस प्रकार की अभिक्रिया है? ग्यारह का राइट आंसर सी हो जाएगा ऑक्सीकरण। उसके बाद बारह नंबर प्रश्न का रहा है कि समीकरण two C U plus O two arrow two C U O किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो बारह का बिल्कुल राइट आंसर डी हो जाएगा ऑक्सीकरण। तेरह नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में रे, रेडॉक्स अभिक्रिया कौन सी है? तो तेरह का बिल्कुल राइट आंसर ये हो जाएगा Z N O plus C arrow Z N plus C O, ठीक ना। चौदह नंबर का रहा है निम्नलिखित में कौन अवकारक गुण प्रति प्रदर्शित करती है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा चौदह का बी हो जाएगा एच टू एस, ठीक ना। पंद्रह नंबर का रहा ऑक्सीकारक है, ऑक्सीकारक है पंद्रह का राइट आंसर सी हो जाएगा इलेक्ट्रॉन त्याग करने का, करने वाला, ठीक ना। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल ओरिजिनल question paper हर मंथ का इस चैनल पे आपको मिलेगा। सोलह नंबर का रहा एस ओ टू की विरंजक क्रिया एस सी के किस गुण को दर्शाती है? तो बिल्कुल सोलह का राइट आंसर बी हो जाएगा अवकारक गुण। सत्रह का रहा कॉपर सल्फेट का रंग कैसा होता है? तो सत्रह का बिल्कुल राइट आंसर ये हो जाएगा नीला। अठारह का रहा निम्नलिखित में कौन द्विविस्थापन अभिक्रिया है? तो अठारह का बिल्कुल राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, देख सकते हैं जून मंथ का ओरिजिनल question paper है और सोशल साइंस का अपलोड कर दिए हैं, जाके चैनल पे देख लीजिएगा। उन्नीस नंबर करा अभिक्रिया H two H two S plus C L two arrow two H C L plus S में कौन सा पदार्थ ऑक्सीकारक है? तो उन्नीस का बिल्कुल राइट आंसर डी हो जाएगा। बीस नंबर का रहा निम्नलिखित में किस किस गैस का उपयोग किसी ताज़ा तेल को बहुत दिनों तक सुरक्षित रखने के लिए किया जा सकता है? तो बीस का राइट आंसर डी हो जाएगा अमोनिया, अमोनिया। इक्कीस नंबर का रहा है कि निम्नलिखित में कौन शोषण के उपरांत बनते हैं? तो इसका आंसर हम नहीं निकल पाए हैं, ठीक ना। आपको पच्चीसे गो का ना उत्तर देना है, तो मैं आपको पूरा उनतीस गो का आंसर बताऊंगा, ठीक। एगो नहीं बता पाए इक्कीस का। बाईस नंबर आपका कह रहा है कि निम्नलिखित में किसमें क्विनवन क्रिया होती है? तो राइट आंसर बाईस का सी हो जाएगा पेशी कोशिकाओं में। तेईस का रहा है अवायवीय श्वसन कोशिका के किस किस भाग में होता है? तो राइट आंसर तेईस का आपका ए हो जाएगा कोशिका द्रव्य। चौबीस का रहा निम्नलिखित में किसके द्वारा द्वारा तथा तिलचट्टा में शोषण क्रिया होती है? तो राइट आंसर चौबीस का सी हो जाएगा ट्रेकिया। उसके बाद पच्चीस नंबर का देख लीजिए प्रश्न, पच्चीस का है मानव शरीर की कौन सी रचना वक्ष गुहा को उदर गुहा से अलग करती है? तो पच्चीस का राइट आंसर डी हो जाएगा डायाफ्राम। छब्बीस का राय को पौधे में श्वसन किस भाग से होता है? तो इसका राइट आंसर छब्बीस का बी हो जाएगा पत्तियां, पत्तियों द्वारा। सत्ताईस का राय निम्नलिखित में कौन मानव श्वसन तंत्र का भाग नहीं है? तो राइट आंसर सत्ताईस का डी हो जाएगा रक्त। चलिए अगला प्रश्न आपका अट्ठाईस का रहा पौधों में खाद्य पदार्थ का परिवहन निम्नांकित आ, किसके द्वारा होता है? तो राइट आंसर अट्ठाईस का आपका बी हो जाएगा फ्लोएम द्वारा। उनतीस का रहा चालनी नालिकाएं कहाँ पाई जाती है? तो उनतीस का राइट आंसर सी हो जाएगा फ्लोएम में। तीस का रहा जाइलम वाहिकाएं किस प्रकार की कोशिकाएं होती है? तीस का बिल्कुल राइट आंसर बी हो जाएगा मृत कोशिकाएं। तो तीस ऑब्जेक्टिव का आंसर हम बताए हैं, ठीक ना। तो आप लोगों को पच्चीसे को बनाना है। अब चलिए हम ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का पीडीएफ डाउनलोड करने बता देते हैं आंसर के साथ, देख सकते हैं आंसर के साथ बिना वाटर मार्क का। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल खोल लेना है, गूगल में सर्च मारना है S K knowledge class, S K knowledge class लिख के आपको सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर में वेबसाइट आएगा S K knowledge class dot com, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करिएगा नेक्स्ट पेज आपका खुलेगा, ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ आपको आंसर की वाला टेप दिखेगा, इस आंसर की वाले टेप पे क्लिक करना है। फिर ओपन का टेप खुलेगा, खोलेगा उस पर क्लिक करना है। उसके बाद class tenth June monthly exam 2024 original question paper लिखा हुआ मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करिएगा इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। अब आप ऊपर स्क्रॉल करना है, science ऑब्जेक्टिव यहाँ से, सब्जेक्टिव यहाँ से, सोशल साइंस का ऑब्जेक्टिव यहाँ से, सब्जेक्टिव यहाँ से आके डाउनलोड कर लीजिए। हिंदी और संस्कृत का ओरिजिनल पेपर नहीं था मेरे पास, इसलिए हम नहीं डाले थे वीडियो, ठीक ना। तो दोस्तों आप लोग सोशल साइंस और साइंस का आके डाउनलोड कर लीजिए, बिल्कुल ओरिजिनल है, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल है।